इस वीडियो में आपको क्रेरी लेक के पार्ट 2 के बारे में बताऊंगा पार्ट 1 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जिसने नहीं देखा वहां जाके तेख सकते हैं तो शुरुवात करेंगे अब हम इस मंदीर के साथ आएए सुनते हैं क्या कहानी इस मंदीर की इस मंदीर के बारे में मारे भाई आपको एक्स्प्लेन करके बताएंगे इसकी कहानी क्या है तो आएए भाई से पूछते हैं हमको बताओ किस मंदिर के बारे में साफी चला गए बंदा उपर जाके लाम डल से थोड़े से निची, उसको क्या हूँए अधी मतलब भूब भीमार हो गया, अक्सीजन की तमीची उचको ना, भूब भीमार हो गया बहां से बंदे ने उठाके लाया उसको बड़ी मुश्क्रश से, मतलब, उसकी आलत मतलब काफी गंबीर हो दी आधा यहां पर लाए और यहां पर आखिर उसके डटोगी और उसकी याद में फिर यह मंदिर उनके घरवालों ने बनाया है थैंक्यू भाई यह तिस मंदीर की कहानी तो आई अब हम चलते हैं अपनी ट्रैक की तरफ और पहुंचाते हैं आपको क्रेरी लेक तो दोस्तों अब हम इस जन्न से सिर्फ कुछी कदम दूर आ चुके हैं तो आप मेरे को सिर्फ पास सेगिंड का टाइम दो मैं आपको इस जन्न के तरफ ले चलता हूं कि याज यह है क्रेरी लेक जन्नत दोगी सिर्फ आपको हिमाचल में मिलेगी कांगडा डिस्टिक में अभी हम चलो टैंट लगाएंगे वह भी आपको लिहाएंगे कैसे कैसे हम कैम्पिंग करेंगे वाकी अब इंज्वाइए करो इस व्लोग को हमारे साथ चलो चलें चलते हैं अपने कैम्पिंग की तरफ स्क्ष्ण करेंगे झाल झाल तो दोस्तों ये है महादेव का मंदिर जो कि क्रेरी लेक में है तो यहाँ पर आपका भी आओ तो इस मंदिर में जरूर आएं और यहाँ से आपको लेक का व्यू भी दिखेगा तो दोस्तों ये है शीवा कैफे जो कि आपको क्रेरी लेक की केमपिंग साइट के पास मिलेगा यहाँ पर आप चाय कोफी मेगी ट्राइ कर सकते हैं यहां की खास बात यह है कि यहां के व्यू के साथ साथ आप कुछ खाने का भी ट्राइ कर सकते हैं दोस्तों, यह ने पिछे अपनी टेंटे लगाए हुए है रात के लिए अब आपको रात का विऊ भी दिखाएंगे बाकिये अपने दोस्तों ऊपर गे हुए हैं लकडियां लेने वो भी दिखाएंगे कैसे कैसे हम अपनी लकड़िया काटकर और उनकी आग जिलाते हैं तो आईए उनका इंतजार करते हैं यह आपको निच्छे मंदिर दिख रहा होगा यह महादेप का मंदिर जो की ग्रेरी लेक के साथ है तो दोस्तों यह हमारे साथ ही जो की लकड़ियां लेकर आ रहे हैं यहां ठंड ज्यादा है तो लकड़ियों की ज्यादा जूरूत पड़ेगी तब ही हम आपको रात का व्यू दिखा पाएंगे अब हम देखेंगे शाम का व्यू तो आई यह देखते हैं तो दोस्तों यह चान निकलता हुआ पाड़ों के पिछे से लाइटनिंग थोड़ी कम होने के कारण आपको पहाड और टेंट दिखेंगे नहीं तो ऐसे ही देखना पड़ेगा तो आई इंज्वाई करते हैं रात सब्सक्राइब के व्यू को साथ मिलकर इंज्वाई करते हैं इस वैदर को कि अगया है तो दोस्तों यह वाई अपना कुछ बनाने की ट्राइब कर रहा है देखते हैं क्या बना के खिलाता हैं को तो आप पिछे देख सकते हैं सनलाइट की बज़ा से आपको पहाड़ों पर पत्थर शाइन करते हुए दिखेंगे यह क्रेले की खासियत तो दोस्तों आज के लिए इतना ही अब हम मिलेंगे नहीं जगा पे नहीं वीडियो के साथ डू लाइक शेर और सब्सक्राइब एक्स्क्लूजीव ही मच्च्च कर दोस्तों आपको प्रूजीव ही मच्च्च